नमस्कार दोस्तों बद्वस्वागत आपका अमारे चैनल में दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसी जानकरी देने वाले हैं जिसकी मदद से आप हमेशा रेलवे की कंफर्म टिकेट ले पाएंगे कभी आपको वेटिंग टिकेट नहीं मिलेगी और नहीं कभी आपको ततकाल की धक्का मुकी खानी पड़ेगी बहुत सिंपल से तरीके से आप हमेशा रेलवे में कभी भी मान लीजे आपको कहीं जाना है तो आप हमेशा ही कंफर्म टिकेट ले पाएंगे सिर्फ अगर आप छोटी छोटी बातों का ध्यान रखेंगे तो चलिए देखते हैं किस तरह से आप कंफर्म टिकेट ले पाएंगे तो जैसे कि मुझे अभी जाना है दिल्ली से चंदोसी एक तारिक को तो चलिए हम उसी बारे में इसमें आपको दिखाते हैं तो सबसे पहले आपको गूगल ब्राउजर पर जाना है वहाँ पर IRCTC लिखना है IRCTC जो की रेलवे की साइट है यहाँ पर आपको चले जाना है यहाँ से हम पहले चेक करेंगे कि हमें कोई टिकेट मिल रही है या नहीं मिल रही तो यहाँ पर हमने IRCTC की साइट पर हम यहाँ पर चलेगे इसी तरह से आप अपने फोन पर भी चेक कर लीजेगा पहले क्या आपको टिकेट मिल रही है या नहीं मिल रही जिस भी डेट पर आपको पहले कहीं जाना है तो यहाँ पर अब हमें चेक कर लेना है अब हमें यहाँ पर चेक कर लेना है अपनी ट्रेन के बारे में कि हमें कहां से कहा जाना है तो हमें जाना है नई दिल्ली से चंदोसी ठीक है तो उसी बारे में मैं यहाँ पर चेक कर लेता हूं कि मुझे कोई टिकेट यहाँ पर मिल रही है या नहीं मिल रही तो मुझे एक तारीक को जाना है तो मैं यहाँ पर एक तारीक date सेलेक्ट कर लेता हूँ देखे मैं यहाँ पर एक तारीक सेलेक्ट कर लेता हूँ देखे मैं एक तारीक यहाँ पर सेलेक्ट कर ली आप भी देख सकते हैं नई दिल्ली से मुझे चंदोसी यहां पर train बता दी गई यह जहाँ पर देखिए पहली train तो रात को पौने 12 बज़े जाती है तो इसमें तो मैं नहीं जाना चाऊँगा औई देखे दूसरी ट्रेन सबा चार बजे की है शामको और तीसरी यह सूबे-शूबे चार बजे की है तो इसमें भी मैं नहीं जाना चाता तो चलिए मैं इसमें चेक करता हूँ जो शामको चार बज के 25 मिनट की ट्रेन है तो सबसे पहले तो मुझे sleeper में जाना है, तो मैं sleeper की ticket यहां पर, यहां करता हूँ, check इस पर आपको click करना है, check availability पर, जो हम यहां पर check करेंगे, तो हमें यहां बता दिया जाएगा कि यहां पर कितनी seat available है या कितनी seat नहीं है, या कितनी waiting चल रही है, सब कुछ यहां पर हमें बता दिया जाएगा तो देखिए यहाँ पर हमें बताया है कि यहाँ पर अगर आप आज टिकेट बुक करेंगे तो वेटिंग लिस्ट मिलेगी आपको 48 यानि कि 48 वेटिंग मिलेगी कन्फर्म के कोई चांसिस नहीं है यह देखिए 48 वेटिंग मिलेगी आपको दिख रहा होगा अगर हम यहाँ पर देखिए यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर हमें बता देगा कि कितने चांसिस है इसे कन्फर्म होने के तो सिरिफ 51 परतीशत चांसिस हैं कि यह टिकेट कन्फर्म हो जाए अगर हम वेटिंग में टिकेट लेंगे तो तो यह तो फसने वाली बात हो जाएगी दोस्तों अब हम इसी ट्रेन में किस तरह से कन्फर्म टिकेट ले पाएंगे वो इस बारे में हम आप बात करते हैं तो चलिए हमने यहाँ तो चेक कर लिया है कि हमें तो यहां 48 बेटिंग मिल रही है अब कन्फर्म कैसे लेंगे उस बारे में बात करते हैं तो आपको जाना है अपने गूगल ब्राउजर पर अब आपको गूगल ब्राउजर पर जाना है और यहाँ पर आपको लिखना है कन्फर्म टिकेट यहाँ पर आपको लिखना है confirm ticket तो देखें जैसे आप यहाँ confirm ticket लिखेंगे तो यहाँ पर आपको दो option मिलेंगे एक तो पहला number option आपको computer पर चलाने के लिए है और दूसरे number का option जो है वो आपको mobile पर चलाने के लिए है तो हमें यही पर mobile वाले पर ही क्लिक करना है क्यों मैं अपने mobile पर ही चला रहा हूँ इसलिए तो आपको जो भी train अपनी search करनी है जहां से भी आपको कहीं जाना है तो आप यहाँ पर उसको search कर लीजिए ठीक है नई दिल्ली से चंदोसी जैसे कि मैंने आप पर search किया है अब यहाँ पर अपनी date आप डाल दीजिए जैसे कि हमने IRCTC की site पर हम डाल रहे थे उसी तरह से यहाँ पर भी आप लिख दीजिए देखिए यहाँ एक मार्च को मैंने train search करी है दिल्ली से आनदवियार दिल्ली से चंदोसी ठीक है अब यहाँ पर आपको search पर click करना है यहाँ पर भी अभी हम train ही search कर रहे है लेकिन परक यह है कि यह हमें confirm action का बताएगा कि हम किस तरह से confirm ticket ले पाएंगे वहाँ तो स्रीफ हमें यह बताया था कि इतनी waiting चल रहे है लेकिन यहाँ पर हमें tips भी दी जाएंगे कि हम किस तरह से confirm ticket ले पाएंगे तो देखिए अब यह खुल चुका है यहाँ पर देखिए सुबे 6 बज़े वाली train है इसमें 84 ticket अवेलेबल है लेकिन सुबे 6 बज़े वाली में तो हमें जाना नहीं है अब यह वो train है जो 4 25 की थी और इसमें 48 waiting भी चल रहा था जैसे कि हमने अभी पहले भी चेक किया है तो अब हमें इसके अंदर कैसे confirm ticket मिलेगी इस बारे में ही हम सोच रहे हैं तो देखिए यहाँ पर हमें दो tips यहाँ पर बताए गई है देखिए बल्ब जल रहा है बल्ब का मतलब है कि इस train में chances है confirm ticket के और वो कैसे chances हैं देखिए हमें बता रहा है कि आप 2 ticket book कर लीजिए एक तो आनद विहार से मुरादाबाद चले जाईए और मुरादाबाद से चंदोसी चले जाईए लेकिन आपको दूसरी train नहीं ले नी इसी train में आप आनद विहार से मुरादाबाद की एक ticket लीजिए फिर मुरादाबाद से चंदोसी की दूसरी ticket ले लीजिए तो आपको confirm ticket मिल जाएगी दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि हर train के अंदर एक station से दूसरे station के कुछ कोटे होते हैं और जब तक वो seat फुल नहीं होती वो खाली पड़ी रहती हैं तो यहाँ पर उनी seatों के बारे में हमें यहाँ बताया गया है तो आप यहाँ पर देखे आपको यह option दिख रहा होगा एक detail का तो आप यह detail के से चंदोसी की ticket book कर लीजिए वो भी आपको confirm मिलेगी बस आपको करना क्या है आपको seat change कर लेनी है मुरादाबाद पर ठीक है और same ही train आपकी रहेगी और डबबा भी जादर same ही होता है ऐसा बहुत ही कम chances होते हैं कि आपका डबबा change हो जाए नहीं तो आपका same ही डबबा होता है और आराम से आप एक seat से दूसरी seat पर चेंज कर पाते हैं और आपको यहाँ पर confirm ticket इस तरह से मिल जाती है तो अगर आप टोकडों में टिकेट ले लेते हैं तो एक ही train में कोई ऐसा नहीं कि आपको मुरादाबाद में उतरके दूसरी train लेनी पड़ेगी ऐसा भी नहीं है सेम ही train कि आप ticket ले लिजिए आनद्यार से मुरादाबाद और मुरादाबाद से चंदोसी की यह आप दो ticket ले लिजिए और आपको confirm ticket मिल जाएगी आप यहां से online ticket भी book कर सकते हैं जैसे कि आप कोई option दिख रहा है आप यहां से online भी book कर सकते हैं नहीं तो आप इस जानकारी को अप लिख लीजिए और आप अपने नजदी की reservation counter पर चले जाएए और वहाँ पर आप अपनी ticket ले लीजिए और आप देख सकते हैं कि यहां पर मैंने टुकडो में दो टिकेट बुक कर ली है आनन्द वियार से मुरादाबाद और मुरादाबाद से चंदोसी और मुझे यहां पर confirm ticket मिल गई है तो दोस्तो आप भी इसी तरीके को use करके कभी भी जब भी आपको कहीं पर जाना हो तो आप एक बार confirm ticket पर आप चेक कर लीजिए और आप यहां से confirm ticket ले पाएंगे और आपको कभी भी कोई परेशानी नहीं होगी तो दोस्तो यह जानकर आपको कैसे लगी प्लीज हमें कमेंट करके जरूर बताइए अगर यह वीडियो आपको अच्छे लेगी तो प्लीज से लाइक कीजिए अपने दोस्तों परिवार के साथ इसे शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए आपकी स्क्रीन के उपर सब्सक्राइब के लाल निशान के उपर टच करके और उसके बाद घंटी के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको मारी बनाए हुई नए नए वीडियो लगातार मिलती रहें यह बिल्कुल फ्री होता है और आप इससे जाज़ ज़्यादा फायदा उठा सकते हैं तो भी के लिए इतना ही धन्यवाद